नमस्कार दोस्तों, VK Knowledge Electrical में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, DRDO में टेक्नीशियन का फॉर्म रिजेक्शन की लिस्ट आ चुकी है। जिन जिनका फॉर्म रिजेक्ट हुआ है उनका एक लिस्ट आ चुका है। लगभग 2800 बच्चों के फॉर्म रिजेक्शन की लिस्ट आई है। यदि आपने वो लिस्ट नहीं देखी तो अभी जाइए हमारे टेलीग्राम पर, वो उपलब्ध है। जैसे ही तीन साढ़े तीन बजे वो आई थी तो लिस्ट मैंने आपको उसी टाइम टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दी थी। अगर आपने देख लिया है और आपका उसमें नाम है तो आपको पैनिक होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। उसका भी सॉल्यूशन मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि बहुत सारे बच्चों के मैसेजेज आए कि क्या हमारी जो कैंडिडेचर है वो पूरी तरह से रद्द हो जाएगी। तो मैं आपको बता दूं, अभ्यर्थना रद्द नहीं होगी। आपको करना क्या है वो मैं आपको बताने वाला हूं। और अब बड़ा सवाल ये है कि एग्ज़ाम कब तक हो सकता है। सो कंप्लीट वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखना। उम्मीद है सारी बातें आपको समझ में आ जाएगी और बातों से सहमत हो भी जाओगे, क्योंकि एस टी ए बी जब एग्ज़ाम डेट हमने बताई थी 12 से 15 नवंबर, तो बिल्कुल वही एग्ज़ाम डेट दी। आओ ज़रा बात करते हैं। आगे बढ़ने से पहले एक और जानकारी दे दूं, एप्लीकेशन पर हर मंडे फ्री में प्रैक्टिस टेस्ट होता है, आप उसे अटेंड कर सकते हैं। अभी भी टेस्ट चल रहा है, ऐप डाउनलोड कीजिए, हमारा डिस्क्रिप्शन में लिंक है, और जो फ्री प्रैक्टिस टेस्ट है उसे अटेंड कीजिए। टेस्ट में कुछ क्वेश्चन नहीं समझ में आए तो उसका सॉल्यूशन वीडियो हम यूट्यूब चैनल पर ही प्रोवाइड करवाते हैं। सो आप चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखिए, नोटिफिकेशन बेल प्रेस करके रखें ताकि आपको पॉइंट समझ में आ जाए। फर्स्ट ऑफ ऑल, अगर आपका फॉर्म रिजेक्ट हो गया है तो आपको करना क्या है, उस लिस्ट में नाम क्या है। सबसे पहले आपको कारण देखना है कि क्यों रिजेक्ट हुआ है। ठीक है, यदि आपका फॉर्म मल्टीपल फॉर्म की वजह से हुआ है, यानी एक से ज़्यादा फॉर्म भरने की वजह से रिजेक्ट हुआ है, तो आपको कतई पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि आपने दो फॉर्म अप्लाई किए थे, तो उन्होंने क्या किया है कि दो में से किसी एक को एक्सेप्ट कर लिया। ठीक बात है, यानी सारे रिजेक्ट नहीं हुए हैं, एक रिजेक्ट हुआ है, एक एक्सेप्ट हुआ है। अब आपको ये देखना है कि रिजेक्ट कौन सा हुआ है, एक्सेप्ट कौन सा हुआ है, तो आपको मिलान करना है। आपने दो फॉर्म क्यों भरे थे, पहली बात तो ये कि अगर आपके फर्स्ट फॉर्म में कोई गलती थी और फिर आपने सेकंड फॉर्म भरा था जो कि आपका एकदम सही था। तो आपको इन दोनों के रजिस्ट्रेशन नंबर मिलान करने हैं, ठीक है। और आपको देखना है कि जो एक्सेप्ट किया है वो इनमें से कौन सा है। ध्यान से समझिएगा मेरी बात को, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बता रहा हूँ, नहीं तो आगे परेशान हो जाओगे। ये गलती सुधार लो, उन्होंने हमें मौका दिया है। 5 दिसंबर 2022 तक आप उनको मेल करके रिक्वेस्ट कर सकते हो, अपनी पूरी डिटेल दे सकते हो, जानकारी दे सकते हो कि कौन सा रिजेक्ट किया है, तो ये करना था या नहीं, पूरी जानकारी आप उनको दे सकते हो। देखिए क्या करना है कि अगर आपका सेकंड फॉर्म एक्सेप्ट हुआ है जो बिल्कुल सही था, तब तो आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक बात है, केवल एक ही एडमिट कार्ड आएगा। और ये भी एक हमारे लिए अच्छी बात है, क्योंकि जब दो एडमिट कार्ड आ जाते हैं तो बच्चा क्या करता है कि कई बार दोनों एग्ज़ाम देने चले जाता है, फिर प्रॉब्लम होती है, या फिर वो कंफ्यूज हो जाता है कि कौन सा एग्ज़ाम दूँ, पता नहीं किस शिफ्ट में पेपर इजी आएगा। जैसे राजस्थान टेक्निकल हेल्पर ने कर दिया था, आपने जितने फॉर्म अप्लाई किए हैं उतने ही आपके एडमिट कार्ड उन्होंने भेज दिए, फिर बच्चे परेशान होते फिरे। तो ये यहाँ नहीं होगा, अच्छी बात है। उन्होंने ये कहा कि हम एक स्टूडेंट का एक ही एडमिट कार्ड भेजेंगे। तो आपको क्या करना है, मिलान कर लेना है। आपके जिस फॉर्म में गलती थी और अगर वही आपका रिजेक्ट हुआ है तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, जो सही था वो एक्सेप्ट हो गया, ठीक है, कुछ नहीं करना, शांत बैठे रहना। यदि जो सही है वो रिजेक्ट हो गया और जिसमें गलती थी उसे एक्सेप्ट कर लिया, तो फिर आपको एक मेल डालनी है। और मेल में क्या लिखना है वो भी मैं बता दूं कि मेरे रजिस्ट्रेशन नंबर ये ये तहत जो मैंने एप्लीकेशन अप्लाई किया था उसमें कुछ एरर है और इसलिए मैंने वो एरर सुधारने के लिए सेकंड फॉर्म इस इस रजिस्ट्रेशन नंबर से अप्लाई किया था। सो, अब जो रिजेक्शन लिस्ट आई है उसमें जो मेरा गलत फॉर्म है उसे सही मान लिया गया, जबकि सही फॉर्म को रिजेक्ट कर दिया गया। ये पूरी आपको भाषा लिखनी है, आप चाहें तो हिंदी में भी लिख सकते हैं, नहीं तो गूगल से ट्रांसलेट करके और उसे इंग्लिश में भेज सकते हैं। तो उनको पूरा पहले ही कर देना है, नहीं तो बाद में प्रॉब्लम होगी। तो आप लिख देना कि प्लीज़ मेरा इस रजिस्ट्रेशन नंबर से जो फॉर्म है उसे एक्सेप्ट किया जाए और if you want to rejection तो आप ये रिजेक्ट कर सकते हो। यानी अगर आप कोई फॉर्म रिजेक्ट, पूरी डिटेल एक बार भेज देना और हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। वैसे मस्त रहो, कोई बात नहीं। और अब देखो बात ये आती है कि गुरुजी एग्ज़ाम कब तक हो सकता है। ये तो रिजेक्ट वाली बात हो गई, मिलान कर लो, जो सही है वो अगर एक्सेप्ट हो गया तो ठीक है, कुछ नहीं करना। सही वाला रिजेक्ट हो गया तो प्लीज़ मेल भेज देना, पाँच दिसंबर से पहले भेजनी है, सही हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। एडमिट कार्ड एक ही आएगा, कोई बात नहीं। और अगर सही ना हो और गलत वाले का भी एडमिट कार्ड आ जाए तब भी कोई बात नहीं है, तैयारी करते रहो, पेपर देने जाना है। फाइनल डिसीजन बाद में भी हो जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ऐसा कोई इश्यू आता नहीं है। अब सुनिएगा एग्जाम के लिए। देखो इन्होंने एस टी ए बी में क्या किया था कि लगभग पंद्रह दिन पहले रिजेक्ट लिस्ट निकाली थी और उसके बाद में इन्होंने ये बता दिया था कि हम एडमिट कार्ड जल्दी ही जारी करने वाले हैं, ठीक है। और एडमिट कार्ड जारी किया था तो लगभग पंद्रह दिन बाद उसका एग्ज़ाम हुआ था। सीधा सीधा हम ये जोड़ सकते हैं कि जब रिजेक्ट लिस्ट आती है तो इसके एक महीने के आसपास एग्ज़ाम होने की संभावना होती है। यानी आज से आप एक महीना जोड़ सकते हैं एग्ज़ाम के लिए, दिसंबर लास्ट वीक पूरी संभावना है, या फिर जनवरी फर्स्ट वीक भी देख सकते हो। दूसरा तरीका और बताता हूँ, जब सेप्टेम्बर नाइन का एग्ज़ाम हुआ था तो टेक्नीशियन को तीन महीने का समय इन्होंने दिया था और तीन महीने बाद एग्ज़ाम इन्होंने लिया था। वही सेम सिनेरियो हमारा इस बार भी हो रहा है सेप्टेम्बर टेन में भी, कि लगभग तीन महीने का समय आपको दिया जा रहा है, क्योंकि सितंबर लास्ट डेट थी इसकी, तो सितंबर के हिसाब से अगर अपन देखें तो अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर, यानी दिसंबर बन रहा है, तो पूरी संभावना है आपका एग्ज़ाम जो है वो दिसंबर 2022 लास्ट वीक में हो सकता है। एक महीने के हिसाब से तैयारी करें। सबसे बड़ी बात, तैयारी क्या करनी है, तैयारी के अंदर आपको टेस्ट प्रैक्टिस करनी है जितनी कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं तो हमारे ऐप पर टेस्ट सीरीज़ हमने प्रोवाइड करवा रखी है, आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप उसके बिना भी कर सकते हैं। मैं फोर्स नहीं कर रहा हूँ, हाँ रिक्वेस्ट ज़रूर करूँगा और सुझाव ज़रूर दूंगा, क्योंकि मैंने मेहनत से ग्यारह टेस्ट उसमें बनाए हैं, और भी ऐड कर दूंगा, महीना पड़ा है तो चार पाँच छः टेस्ट और भी ऐड हो जाएंगे। वो सारे टेस्ट आपको मिल सकते हैं। और अभी लोएस्ट प्राइस चल रहा है विंटर सीजन वेलकम ऑफर के तहत, आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं। बहुत धन्यवाद सभी को।